Hello student, आज हम पढ़ेंगे jute textiles. India is the largest producer of raw jute. That means India में सबसे ज़्यादा produce क्या होता है? Raw jute and jute goods and stands at second place as an exporter after Bangladesh. इस line का मितलब है कि जो second number पे हमारा exporter में India है. First number पे क्या है? Producer. Second number पे exporter after the Bangladesh. Bangladesh, Bangladesh के exporter के बाद, यानि अब यहां पे confusion होता है कि भई हम producer है लेकिन उसके बाद भी सबसे ज़्यादा producer है, हम बड़ी मातरा में करते हैं, लेकिन फिर भी हम second number पे exporter में क्यों आते हैं? तो इसको भी हम understand करेंगे, क्योंकि आप एक example लेजिए कि अगर बांगलादेश 40 बेल्स का quantity में produce करता है, बेल्स यानि जो quantity में इनको नापा जाता है, थान वगरा होती है, उसे कहते हैं, तो इसमें अगर उन्होंने 40 करा और 40 में से 30 उन्होंने export कर दिया, तो ratio में इनका जादा है, लेकिन इंडिया का example लें, तो अगर वो 70 produce करती है और उसमें सिर्फ 20 या 30 ही export कर रही है, तो ratio में इंडिया का export क्या हो गया, काम हो गया, अब ऐसा क्यों है, कि बांगलादेश export करने में सक्सम है, जब कि हम नहीं है, ऐसा क्या reason है, क्योंकि बांग इसको वो valuable product बना सके, produce कर सके, कम है, लेकिन इंडिया के अंदर इतना largest जो producer है, उसको complete करने के लिए processing, value करने के लिए meals है, आप जितनी भी meals देखोगे, west बंगाल, mainly along the banks of the hooghly river, तो best बंगाल में, west बंगाल में minimum 70% जो आप देखेंगे, hooghly river के पास, जो एक बैल जारी है नेरो बैल जारी है, वहाँ पर बहुत सारी meals मिलेंगी, located है, इसको भी हम understand करेंगे, बट पहले भी हम यह समझ लें, बंगलादेश में क्योंट बंगला, अब इसकी भी एक स्टोरी है, यहाँ पर से देखेंगे, the first jute meals was set up near Kolkattah in 1855 at Rishra, यहाँ पर सबसे पहले Kolkattah में jute meal established की गई, after partition in 1947, जब पाकिस्तान और इंडिया का partition हुआ था, तो jute meals हो थी, remain in India, ध्यान रखना इस सीचकों कि इंडिया के अंदर ये jute meals रह गई थी, but three-fourth of the jute producing area went to the Bangladesh, लेकिन बंगलादेश में भी three-fourth part चला गया, इस वज़े से वहाँ भी producing होती है, जो आज, जो bangla daysh था, east bangla daysh था, जो रोगया, वो पाकिस्तान, east Pakistan के नाम से जाना जाने लगा, लेकिन bangla daysh का भी part time, जब इस से हो जाता है, पाकिस्तान से तो फिर से अपना bangla daysh स्वतंतरों के separate east bangla daysh पर्ष्क जाता है, जिसकी वज़े से जूट मिल्स इंडिया में जादा रह गई और इसलिए यहां पर पूरा प्रॉसेसिंग करने का एक सिस्टम है जबकि पांगलादेश में भी गई कुछ मिल्स लेकिन वहां पर प्रडूसिंग सिस्टम करने का है ना कि उसको एक वैलुएबल बनाने की मिल्स प्रडूसिंग प्रडूसिंग करते हैं तो इसलिए वह सिर्फ से उस चीज को प्रडूसिंग करके एक्सपोर्ट कर देते हैं तो इंडिया फिर्फ लाटिय। largest producer है और second exporter है तो इस चीज़ को आप क्लिरफाइ कर लिजी और रिमेंबर अब नेक्स चीज़ हम अंडेस्टेंड करेंगे अब हुगली बेसिन यानि जो बेस्ट बंगाल में आप देखोगे जहां से हुगली रिवर जा रही है उस साइड में अगर आप देखेंगे तो एक नेरो बैल जा रही है और वहां पर यह लोकेटिड है जूट मिल क्यों क्यों हुगली रिवर के पास ही ऐसे कौन कौन से फैक पहला प्रॉक्समिलिटी प्रॉक्सिमेटी फीइघ जूट बडाइबेज क्यों पर परॉटमाल होती है क्योंकि जूट को पर उन्हें पर्डूट करने कि वहाँ पे water मिल जाता है इसलिए producing area यहीं पर है ज्यादा इन expensive water transport क्योंकि जो हम अगर देखें तो यह सस्ता पड़ता है अगर water transport से हम supply करते हैं तो उनको बहुत cheap पड़ता है तो इसलिए क्या होगा जो in expensive होगा वह water transport उनके लिए जादा पड़ेगा क्योंकि यह बहुत बड़ी quantity में जाता है पहले अप अंडर्स्टेंड कर लीजे स्टूडेंट एक पॉंट यहां पर यह रह गया कि जूट क्या होता है जूट का golden color होता है इसे golden fiber भी कहते हैं और आप उसे हम जूट कहते हैं next अब हम देखेंगे कि क्या responsible at support by a good network of railway तो railway का network बहुत अच्छा है roadways का waterways का यहां पर बहुत अच्छा connectivity है इसलिए यहीं पर ज्यादा production होता है तो facility movement of raw material to the meals और meals का जो raw material है उसकी facilities के लिए जो उनको चाहिए होता है meals में जो चाहिए होता है वो सब available है और easily roadway से railway से waterway से meal तक पहुंचाया जाता है जैसे सुगर बनाने के लिए सुगर कैन मिल जाता है तो इसलिए यहां पर हुगली basin पर ही mostly यह मिल्स लगाए जाती है ताकि उन्हें सारा raw material मिल सके abundant water for processing raw jute और पानी भी बहुत बड़ी मात्रा में यहां पर अवे लेवल है जूट के लिए जो कि चाहिए चाहिए raw jute के लिए क्योंकि यह पानी में ही होता है चीप लेवर इस इसलिए मिल जाता है वहां पर क्यों वेस्ट बंगाल में वेस्ट बंगाल एक populated area है बहुत बड़ी जनसंख्या है जब जनसंख्या जहां होती है तो हमाँ चीप लेवर सस्ता लेवर असानी से मिल जाता है एंड जॉइनिंग स्टेट्स ऑ बिहार उडिसा उत्तर प्रदेश के स्टेट से यह जॉइनिंग है तो वहां से भी इनको इसली लेबर मिल जाता है कॉलकत्ता एज लार्ज अर्बन सेंटर प्रोवाइज बैंकिंग इंसुरेंस एंड पोर्स फैसलिटी फॉर एक्सपोर्ट ऑफ जूट गूड्स और यह जो कॉलकत्ता है अर्बन सेंटर या मिल जाता है तो इसलिए यह जो की मिल सोती है麼 दूर्ट जोट में एक्सपोर्ट बेसन के लिए और पेपर में mostly आई जाता है कि हुगली बेशन पे ही लोकेशन क्यों है जूट मिल्स की mostly तो यह बहुत important question है students और यह आपको first line भी remember रखनी है कि raw जूट producer में हम first है और बांगलादेश के बास second है ठीक है क्योंकि इसी सीए एक एकी line की अंदर बहुत ही ज्यादा deeply इसके अंदर meaning निकलता है क्योंकि बांगलादेश में produce तो होता है लेकिन और meal processes ना होने की वज़े से ज्यादा meal ना होने की वज़े से वो export करते हैं सारा material लेकिन हमारे पास processing value है तो इसलिए हम उसको अच्छी तरीके से raw को valuable product में change कर सकते हैं इसलिए हम producers में first number पे आते हैं बांगलादेश exporter में first number पे आता है और इसके जो भी इस related questions हैं आप one word की questions पे special ध्यान दीजिए next part में हम पढ़ेंगे major policies कौन सी है national policies जो की government ने जू textile की problem को solve करने के लिए बनाई है thank you so much